टारजन दा वंडर कार आपने फिल्मों में देखी होगी, लेकिन आज आपको बता दें कि कैथल में भी वही टारजन दा वंडर कार है। जो टारजन दा वंडर कार जो रात को जाती थी और सुबह वापस आ जाती थी, वही कार आपको बता दें कि ये टारजन दा वंडर कार है। बिना ड्राइवर के ये गाड़ी गई है, क्योंकि टारजन दा वंडर कार भी बिना ड्राइवर के चलती थी और अपने आप ही सुबह घर वापस आ जाती थी। ये कार गई, आपको बता दें कि दिल्ली पार कर गई थी और 20 तारीख को ये वापस आई है। नमस्कार, kaithal khabar से मैं Vikram Yadav. Tarzan the wonder car आपने फिल्मों में देखी होगी, लेकिन आज आपको बता दें कि कैथल में भी वही टारजन दा वंडर कार है जिसके पास हम मौजूद हैं। जो टारजन दा वंडर कार जो रात को जाती थी और सुबह वापस आ जाती थी, वही कार आपको बता दें कि ये टारजन दा वंडर कार है जो कैथल की गोविंद कॉलोनी में है। और आपको बता दें कि ये 16 तारीख को जाती है रात को और 20 तारीख को वापस आती है। तो क्या कुछ पूरी घटना है, इस बारे में हम बातचीत करेंगे जो कार के मालिक हैं गोविंद कॉलोनी के महावीर जी, उनसे कि किस तरह से ये कार गई। आपको बता दें कि दिल्ली पार कर गई थी और 20 तारीख को ये वापस आई है। बिना ड्राइवर के ये गाड़ी गई है, क्योंकि टारजन दा वंडर कार भी बिना ड्राइवर के चलती थी और अपने आप ही सुबह घर वापस आ जाती थी। तो बातचीत करेंगे महावीर धीमान से कि किस तरह से ये गाड़ी इनकी दिल्ली पहुंच गई टोल, टोल पर और वापस जो 20 तारीख को किस तरह से आई है, पूरी जानकारी के लिए, पूरी घटना के लिए। जी महावीर जी, बताइए गाड़ी के बारे में, टारजन दा वंडर कार आप आपके पास है।
जी, सबसे पहले तो kaithal khabar के दर्शकों को मेरी तरफ से बहुत बहुत नमस्कार और आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने इस जागरूक कार्यक्रम को कवरेज करने का कष्ट किया है।
जी जी, तो आपके पास सबसे पहले तो टारजन दा वंडर कार है, इसके लिए बहुत बहुत बधाई। और बताइए कि किस तरह से आपकी गाड़ी गई थी वहाँ 16 तारीख को और 20 तारीख को।
सर, ये एक्चुअल में 16 तारीख को ये गाड़ी यहीं पे घर पे ही खड़ी थी, तो जैसे ही हम 17 तारीख को सुबह उठे तो हमारे पास एसएमएस आया मिला कि ये गाड़ी का बदरपुर फरीदाबाद टोल प्लाजा पर बत्तीस रुपये का टोल कट गया है।
जी जी।
जैसे ही हमने ये खबर, अ, मैसेज देखा तो एकदम होश उड़ गए कि भाई गाड़ी तो कहीं चोरी तो नहीं होगी।
जी।
घर आ, बाहर निकल के देखा गाड़ी तो यहीं गैरेज में ही खड़ी थी।
जी।
तो उसके बाद अचंभा भी हुआ, खौफ भी हुआ, क्योंकि ऐसी घटनाओं में चोरी होने की बहुत ज़्यादा संभावनाएं बनी रहती हैं।
जी। जी।
तो उसके बाद जैसे ही मैसेज खोलने के बाद संपर्क करने की कोशिश की गई तो वन जीरो डबल थ्री पे गूगल पे सर्च करके वन जीरो डबल थ्री जो एन एच ए आई का टोल फ्री नंबर है उस पर कॉल कर की मैंने।
हम्म। जी।
तो उन्होंने बताया कि आप जिस भी कंपनी का आपका टोल फास्टैग है आप उसी कंपनी के कस्टमर केयर से ही संपर्क करें, वहीं से आपकी समस्या का समाधान हो पाएगा।
जी।
तो उसके बावजूद भी, क्योंकि ये थोड़ी सी टफ प्रोसेस होती है कि आपको उस कंपनी के टोल कस्टमर टोल कस्टमर के केयर के पास जाना बहुत मुश्किल होता है, क्यों? आजकल गूगल पे भी बहुत ज़्यादा ज़्यादा फर्जी नंबर चल रहे हैं कि भाई कहीं कोई मिस हैपनिंग हो जाए तो भी बहुत ज़्यादा केयर करके फिर मैंने गूगल से सर्च किया तो वन ज़ीरो डबल थ्री पे कॉल करने के बाद एसबीआई के कस्टमर केयर से संपर्क किया। तो उन्होंने कहा कि आप बेचिंत रहिए, आपकी समस्या का समाधान कर दिया जाएगा। इसके लिए आप जो अपनी कंप्लेंट है लिखित में हमारे जो कस्टमर केयर का एक फॉर्म खुलता है, आप उस पर अप्लाई करो तो आपको समस्या का आपकी का समाधान हो जाएगा।
जी।
एस
जी, उस, उसके बाद कैसे?
उसके बाद तो फिर मैंने कंप्लेंट कर करा दी।
हम्म।
कंप्लेंट कराने के दो तीन घंटे के बाद तो कोई मैसेज नहीं आया मेरे पास।
जी।
फिर मैंने एन एच ए आई की वेबसाइट खोली अपने लैपटॉप पे, तो उसके बाद मैंने वहाँ से जितने भी टोल प्लाजाज हैं इंडियाज़ में, तो उस वेबसाइट से वहाँ के जहाँ पे मेरा बदरपुर और फरीदाबाद टोल प्लाजा पे टोल कटा हुआ शो कर रहा था, तो वहाँ पे मैंने पूरा सर्च किया एन एच ए आई की वेबसाइट पे जाकर, वहाँ से वहाँ के मैनेजर का नंबर ढूंढा, वहाँ से मैनेजर से बात हुई, तो उसने कहा कि इस हम इसमें आपकी कोई सहायता नहीं कर सकते, आप अपने ही फास्टैग पे ही की कंपनी से ही आप संपर्क करें। तो उसके बाद इनके मेरे पास दो तीन घंटे के बाद फिर कॉल आती है लगभग दोपहर को कि आपका भाई हम बदरपुर टोल प्लाजा से बोल रहे हैं और आपकी ऐसे ऐसे जो कंप्लेंट थी वो हमें रिसीव हुई है, तो इस बारे में आप बताओ कि आपकी गाड़ी का नंबर क्या है और क्या कलर का है, कौन सा मेक है। मैंने सारा कुछ बता दिया। तो वो कह रहे हैं ठीक है जी, हम जो सीसीटीवी की फुटेज देख लेते हैं, सीसीटीवी की फुटेज मिलने के बाद ही हम आपको कुछ बता पाएंगे। तो उनका फिर 10-15 मिनट के बाद फिर फ़ोन आता है, कहते हैं कि आप जो गाड़ी है हमने देखी है जिस लेन में आपका टोल कटा हुआ है, उस टोल उस लेन में गाड़ी तो है इस कलर की, बट उस पर नंबर डिस्प्ले नहीं हो रहा है, इसलिए हम आपका ना जो बत्तीस रुपये का है जो हम आपका टोल कटा है हम वो वापस कर रहे हैं। तो मैंने कहा कि भाई आप ये बताइए कि बत्तीस रुपये कोई ज़्यादा मायने नहीं है, तो आप ये बताइए कि ये जो हम इस या तो सीसीटीवी फुटेज इसकी प्रोवाइड करो, आपने जहाँ से भी मेरा टोल काटा है। तो वो कह रहे हैं जी इस प्रकार की हम आपकी कोई ज़्यादा हेल्प नहीं कर पाएंगे, बट हम आपका बत्तीस रुपये ज़रूर रिफंड कर देते हैं। तो उन्होंने बत्तीस रुपये तो यूपीआई के थ्रू मेरे पास वापस कर दिया।
जी, बीस तारीख को आया वो।
नहीं, रिफंड तो सोलह को ही कर दिया, सत्रह को सॉरी। तो बीस तारीख को तो एसबीआई का जो फास्टैग पे मैंने कंप्लेंट करवाई है, तो उसकी तरफ से एसबीआई की तरफ से कॉल आती है कि ये आपकी जो कंप्लेंट है वो अभी अंडर कंसिडरेशन है, तो आप जल्दी इस बारे में सूचित कर दिया जाएगा। इसके पश्चात मेरे पास एसबीआई की तरफ से कोई ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं आई है।
जी। तो जैसे आपने मैसेज देखा सुबह उठ के तो कहाँ कहाँ होश होश उठ गए होंगे एक बार तो अभी एक बार।
होश उड़ गए भी गाड़ी तो नहीं चोरी हो गई है कहीं पे।
जी जी।
तो ये तो गली में भी गाड़ी तो खैर अंदर खड़ी थी, भाई घर के सारे लोग भी चेक करें जो बाहर गेट पे लगाते हैं हम लोग, भाई कहीं किसी ने कोई शरारत की हो।
जी। जी।
ऐसा भी नहीं है कि कहीं पे ये फास्टैग कॉपी कर लिया हो किसी ने, क्योंकि बदरपुर चार साल पहले ही कभी गाड़ी गई थी जब मेरे बेटे फरीदाबाद थे सर्विस में।
जी जी। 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 तो जैसे सोशल मीडिया पर भी काफ़ी छाई हुई है गाड़ी आपकी, इससे पहले वीडियो चली थी, तो अवेयरनेस के लिए क्या कुछ संदेश?
अवेयरनेस के लिए तो मैं अपने सभी दर्शकों से यही कहता हूँ, अगर आपके देखो मेरे पास जो भी लगभग 200 से अधिक मैसेज आए हैं जिन्होंने लोगों ने बताया है कि इस प्रकार का हादसा हमारे साथ भी हुआ है। मैं उन दर्शकों को आगाह करना चाहता हूँ कि आप बिल्कुल ना घबराएं। आप N H A, N H A I की वेबसाइट पे, national highway authority of India की वेबसाइट पर जाएं, वहाँ पे जो संबंधित टोल प्लाजा है उसको सर्च करें, जिस भी स्टेट में है आपका, तो आप उस पर एन एच ए आई की साइट पे बिल्कुल आराम से मिल जाता है।
जी।
गूगल पे अगर जैसे आप जा, जाओगे तो एन एच ए आई की वेबसाइट पे आप वहाँ पे वहाँ का उसके मैनेजर का नंबर भी डिस्प्ले होगा, सिंगल जर्नी है, डबल जर्नी है, किस किस का व्हीकल का टोल है, वो भी सब कुछ दर्शाता है।
जी। जी। जी।
इसलिए आप उसके टोल प्लाजा के मैनेजर से बात करें, अपनी कंप्लेंट, अगर आपका एसबीआई का फास्टैग है, एयरटेल का है, तो आप संबंधित बैंक के या कंपनी के कस्टमर केयर से ज़रूर संपर्क करें, तो आपकी समस्या का समाधान होना सुनिश्चित है।
जी।
बट ये है, मैं आपको थोड़ा ये भी कहना चाहूँगा कि ये भी एक किस्म का साइबर क्राइम है।
जी।
तो फास्टैग से जिस प्रकार की ये मिसहैपनिंग हो रही है कि ये पैसे कट रहे हैं लोगों के, तो इसको भी अगर साइबर क्राइम में ले लिया जाए, जैसे जो साइबर क्राइम पुलिस स्टेशन है उसमें अगर इसकी कंप्लेंट हो जाए तो और ज़्यादा फ़ायदा होगा, और जो कंपनियां गलतियां करती हैं फास्टैग वाली, उनके खिलाफ कार्रवाई भी होनी चाहिए।
जी। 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 महावीर जी, जैसे आपने तो मतलब मीडिया का सहारा लिया, बत्तीस रुपये कोई ख़ास बात नहीं है वैसे देखा जाए तो, लेकिन कुछ लोगों के साथ मतलब इस तरह के मैसेज आते हैं, वो बोलते नहीं है उसके बावजूद, आपने कैसे सोचा कि
नहीं, जैसे मैं थोड़ा आईटी सेल से जुड़ा हुआ हूँ, तो मुझे थोड़ी सी अवेयरनेस थी कि इस प्रकार जैसे हमारे कई बार एटीएम में पैसे कट जाते हैं तो उसके पश्चात अगर हम कंप्लेंट करते हैं तो हमारे पैसे भी वापस आ जाते हैं।
जी।
उसी प्रकार अगर क्यों ना हम अगर फास्टैग में से पैसे कटे हैं तो इसके खिलाफ भी क्यों ना हम कंप्लेंट उठाएं की करें, आवाज़ उठाएं।
जी।
तो इस करके थोड़ा सा सोशल मीडिया का सहारा से समस्या का समाधान हो भी गया है। और जो पेंडेंसी है कि अभी जो गिल्टी टोल प्लाजाज है, उन्होंने हमें अगर सीसीटीवी फुटेज नहीं उपलब्ध करवाई तो इसका मतलब कहीं ना कहीं यह भी जो एनएचएआई की ये टोल प्लाजा वाली जो सॉफ्टवेयर है उसमें भी कहीं ना कमी है, उसमें भी अपडेट होना चाहिए।
जी। तो ये थे महावीर धीमान जी गोविंद कॉलोनी के, जिन्होंने पूरी घटना बताई कि किस तरह से उनकी टारजन दा वंडर कार बदरपुर जाती है और 16 तारीख को और 20 तारीख को जैसे उन्होंने कंप्लेंट वगैरह की और किस तरह से गूगल पर सर्च मारकर एनएचएआई की जो एनएचएआई की जो साइट है उस पर जाकर जो पूरी जानकारी हासिल की। और हालांकि बत्तीस रुपये कोई बड़ी बात नहीं है, बत्तीस रुपये इनके वापस भी आ गए हैं, लेकिन अवेयरनेस के लिए कितना मैसेज है ये कि इस तरह के जो क्राइम है ख़ास तौर पर लोगों के साथ होते हैं, तो अवेयरनेस के लिए वीडियो है। तो आपके साथ भी अगर ऐसी कुछ घटना होती है, कोई क्राइम होता है, तो ज़रूर उसकी कंप्लेंट कीजिए। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें, ताकि ज़्यादा ही ज़्यादा लोगों तक यह मैसेज पहुँचे।